नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। पूर्णिमा का दिन बहुत ही खास होता है। माह में आखिरी दिन पूर्णिमा आती है और साल में बारह पूर्णिमा आती हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्र पूर्ण कलाओं से परिपूर्ण होता है। वैसे तो हर पेड़ किसी न किसी कारण से उपयोगी होता ही है। शनिवार को पड़ने वाली पूर्णिमा को पीपल के पेड़ पर यदि आप कुछ उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन में आ रही समस्याओं का समाधान मिल जाता है, आपकी मनवांछित इच्छा भी पूरी हो सकती है। पीपल से जहाँ जीवन रक्षक औषधि बनती है, वहीं इसमें भगवान विष्णु का भी वास होता है। श्री हरि विष्णु, माता लक्ष्मी और परम पूज्य श्री विष्णु भगवान के साथ साथ भगवान शिव का भी इसमें वास होता है। पीपल के पेड़ की क्या महिमा है, यह तो आप सभी जानते हैं। हमें इसको वर्णित करने में जरा भी देरी नहीं लगेगी, लेकिन आपको कई उपाय ऐसे हैं जो पता नहीं हैं। लेकिन हम आज इन उपायों में से एक उपाय आपको बता रहे हैं जो खास कर पूर्णिमा के दिन ही किया जाता है। शनिवार को पड़ने वाली पूर्णिमा, जो शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि होती है, पीपल पूर्णिमा मनाई जाती है। इस दिन पीपल के पौधे और विशेष करके पीपल की जड़ की पूजा की जाती है। पीपल के वृक्ष को सुबह जल चढ़ाने से आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण होती है। वहीं पीपल के वृक्ष को शाम को दीपक लगाने से आपको लक्ष्मी की भी प्राप्ति होती है। इस दिन आप सुख समृद्धि की कामना करके अपने कुल देवी देवताओं का नाम लेकर के शाम के वक्त पीपल के वृक्ष के नीचे एक चौमुखी दीपक जरूर जलाएं। चौमुखी नहीं तो लंबी बाती का घी का दीपक अवश्य जलाना चाहिए। यह बताया गया है हमारे शिव महापुराण और वेद पुराणों में भी। पीपल के वृक्ष में हमारे 33 कोटि देवताओं के साथ साथ पितृ भी शामिल होते हैं। हमारे जो पूर्वज हैं वे भी पीपल के वृक्ष में निवास करते हैं। यदि आपके ग्रह में कोई दोष है, ग्रह शांति के लिए भी आप हर पूर्णिमा और हर अमावस्या के दिन यदि पीपल के नीचे दीपक जलाते हैं तो आपके घर में 33 कोटि देवी देवता वास करते हैं। आपके घर में कोई भी दरिद्रता वास नहीं कर सकती। आपके घर में सुख शांति तुरंत ही मिलेगी। यदि आप लक्ष्मी की कामना करते हैं तो आपको सुबह ब्रह्म मुहूर्त में ही उठकर नहा धोकर के आप पीपल की जड़ में एक लोटा पानी जरूर समर्पित करें। शनिवार की यदि पूर्णिमा पड़ती है तो पूर्णिमा के दिन आप शनि पूर्णिमा के नाम से आप यदि पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों का दीपक जलाते हैं तो शनि देव के साथ साथ हनुमान जी भी आपसे प्रसन्न होते हैं। शनि देव का दिन होता है शनिवार और शनि की पूर्णिमा आपको बहुत अत्यधिक फल दे जाएगी। यदि आप यह उपाय शनिवार की पूर्णिमा के दिन करते हैं तो आपको अधिक और कुछ नहीं करना पड़ेगा। आप पर 33 कोटि देवी देवताओं का सदा आशीर्वाद बना रहेगा, आपकी मनवांछित इच्छा पूरी होगी। दर्शकों, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए आप यह उपाय अवश्य करें। मनवांछित पूरी इच्छा करने के लिए आप यह उपाय अवश्य करें। हमारे चैनल से जुड़िएगा, अधिक से अधिक इस वीडियो को भी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, और भी उपाय हैं जो पूर्णिमा से रिलेटेड हमने डाले हुए हैं, उन्हें भी अवश्य देखिएगा।